मश्रा दूस्ता करेंसरी प्रीमर्केट अनलेशिस पे आप सभी का स्वागत है आज है आपका 7th of February ट्विटी 24 Wednesday and I am your host अशेशिवर्ण डॉलर इंडेट्स अभी है आपका 104.10 कल के दिन में ये हाई मारा था 104.59 परसो याने 5th of February को भी ये 104.60 का हाई मारा है that being the case Monday and Tuesday को ये tweezers top बनाया है what it means tweezers top at a typical resistance इसका मतलब ये है जब तक ये tweezers top का हाई उपर के तरफ ब्रेकावत नहीं करते है there are higher probabilities कि डॉलर इंडेक्स मेचे के तरफ आएगा so what will be our analysis our analysis जब तक ये swing को हाई नहीं हाई को नहीं ब्रेक नहीं करते है यहां से अगर जब तक ऊपर के तरफ ब्रेक नहीं करते है जो हमारा expectations था कि dollar index will move towards 106 2040 वो नहीं हो तो अभी यहां पर हमें क्या देखना है one more concept यह resistance level पे ऊपर के तरफ ब्रेक आउट अभी अगर यह नीचे के तरफ ब्रेक डाउन कर लेते हैं यान एक negative candle जो आपका close देते हैं लो के नीचे something like this instead then in such a case it will be considered as a false breakout on the higher side in such a case the dollar index sharply पहले यह 103 के तरफ आएगा है तो हमें अभी इंतेशार है आइदार यह रिजिस्टेंस लाइर जो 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 इसके नीचे एक it is expected to move towards 106 to 81 next is your dollar rupee nothing new in dollar rupee currently it is at 83.0 to 03 levels so यह रींज बार रींज में ही चलता रहेगा जब तक further clarity is GBP dollar GBP dollar में कल पर्सों के दिर एक जबर्दस negative candle बनाये जो support level के सामने 1.25 1.25 1.25 2.0 के सामने आके लोज दिया था कल के दिन में वर्सों का जो प्राइस सेक्षिन है उसका मोर्दिन 50% रेकोवर करें यह अभी हमें क्या दे यहां पर भी similar analysis ऐदर प्राइस को यह जो पहले का सपोर्टा इसके ऊपर जाके को जोस्टे एक ज्रीन केंडल बनाये something like this in such a case it will be considered as false breakdown on the lower side again here what I false breakdown on the lower side in such a case GBP dollar GBP dollar में मूफ तोर्स 1.28 and 1.2830 रेपीडली बहुत कुई होना है यह एक अक्स कंडिशन है दूसरा कंडिशन अगर यह दुबारा एक कल के लोग के लोग के लिए कल परसों का जो लोग उस लोग के नीचे जाके close देते हैं in such a case हमारा क्या एक्सपेक्टेशन सोगा GBP dollar में मूफ further down towards 1.24 क्या होता है हमें अभी देखना पड़ेगा यह हो गया GBP dollar similarly GBP INR में भी similar analysis है अगर यह previous resistance के ऊपर जाकी close देते हैं in such a case GBP dollar काफी rapidly यह मूफ करेगा अपका 106.20 के आदर अगर यह low put low होता है then काफी जल्दी से यह मूफ करेगा 103 के तरफ नाओ euro dollar में भी same analysis आज यह आने वाले दिनों में अगर यह 1.08 को ऊपर close देते हैं in such a case euro dollar काफी rapidly में मूफ ट्वर्ज 1.09 और अगर नीचे के तरफ breakdown करते हैं तो बहुत नीचे जाने के लिए तैयर होगा जिसका first target हो सकता है 1.065 यह हो गया आपका euro dollar then euro add इस का भी similar analysis यह जो पहले का support था इसके ऊपर आपके अगर close देते हैं in such a case it is expected to move towards 91 अगर यह लोग को तोड़ता है लोग specifically the support level को तोड़ता है in such a case it is expected to move towards 87.8088.00 dollar yen dollar yen में 147.84 यह आपका 148.7080 लेवल के system नहीं करा है यह नीचे आ चुका है that will be in the case in such a case dollar yen में एक अच्छा कास सेलिंग हम expect कर सकते हैं inr में inr में अभी हमेरा double w जाहिए यहाने एक स्विंग उस हाइक को तोड़ेगा उपर जाएगा फिर एक स्विंग बनाएगा उस हाइक को भी तोड़ेगा in such a case inr में एक अप्मूव हम expect कर सकते हैं dollar candy dollar candy यह जो resistance इसको तोड़ नहीं है यह रधर resistance के सब नीचे के तरफ आया तो अभी एक जोन हो चुका है on the higher side 1.3550 and on the lower side 1.3350 यह तो बीगी के बीच में एक volatile choppy behavior हम expect कर सकते हैं अभी आपका 80 dollar, 80 dollar में भी similar analysis यह अगर पहले का जो support था जो अभी रिजिस्ट है इसके उपर आगा close देते हैं 1.6550 के उपर then in such a case काफी जल्दी से हम expect करेंगे पहला यह target that is your 66 and then 670 cnh में यह हमारा यह 7.20 के ऊपर sustain करने से आवर टार्गेट इस दिस 7.25 and 7.2 में लेकिन कल के दिन में आपका due to previous high-endedness यह pullback है अभी हमें integer है क्या यह pullback के बाद high को तोड़ेगा in such case यह पक्का जाने वाला है 7.25 अभी हमें integer है इस high को तोड़ने का इस high को तोड़ने का इस high को तोड़ने का तोड़ने का यह open के तरफ जाने के लिए देन इस कमिने यह दिए ब्रेंट कूट फ्योच फ्योच जो 79.37 में प्रोज दिया हूँ यह हमें यह जो लो है ऑन 6th February का लो यहाने 77.80 के नीचे एक डावर्ड मॉवहम एक्सेट अभी next is your US 10-year Treasury, US 10-year Treasury currently trading at 4.08 यह उपर में resistance level को respect भाइसे भी यहाँ पी यह जो trend line resistance था इसको respect अगर कर से है तो यह दुबारा नीचे के तरफ आने के लिए त्यार है अभी हमें देखना है किया है यह दूबारा यहां को नहीं तूरने जाए तरफ इसको तोर नहीं को तोर नहीं को तरफ पर के तरफ 4.49 नहीं के तरफ आपका 4.13 इस पो अगर त्रियात करेगा तब जाके कुछ एक रेंट के खेंट प्रेंट आपके के लिए इतना ही उषी यू 흡ड थाए वाध मज थैए हर था तरफ प्रें के लिए